चौदह साल की एक लड़की, इक्कीस महीने की एक बच्ची है, उन्नीस साल की मां जिसका आठ महीने का बच्चा था साथ में, पैंतीस साल की मां और चौदह साल की बेटी, सात साल की बच्ची, छब्बीस साल की सिक्किम से आई हुई लड़की, पांच साल की बच्ची जिसके साथ रेप किया गया। नमस्कार, the rooster news में आप सभी का स्वागत है। आज मैं शर्मसार हूँ, आज मैं दुखी हूँ, आज मैं प्रोटेस्ट कर रहा हूँ, आज मैं कैंडल मार्च कर रहा हूँ एक ऐसी लड़की के लिए जिसका रेप हो गया है। ये हम हर आए दिन सुनते आ रहे हैं और सालों से सुनते आ रहे हैं। क्या हम इसी तरह से हाथों में हाथ धरे इन तमाम चीज़ों को सहते रहेंगे? क्या हम इसी तरह किसी और लड़की के लिए भी ऐसे ही आंसू बहाते रहेंगे? क्या हम इसी प्रकार से गुहार लगाते रहेंगे कि जो रेपिस्ट हैं, जो बलात्कारी हैं, उनको सज़ा दी जाए, कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए? क्या हम इसी प्रकार से सड़कों पर कैंडल्स लेकर या फिर धरना प्रदर्शन कर कर इन बहरे राजनेताओं को ये कहते रहेंगे कि साहब अब तो सुन लीजिए, अब तो एक और बेटी का नंबर आ गया है। ना आप पार्लियामेंट के अंदर कुछ कर पाते हैं, ना बाहर कुछ कर पाते हैं। एक व्यक्ति रेप करता है, रेप करके बाहर आता है, अगले ही दिन उसको ज़मानत दिलाने के लिए वकीलों की कतार लग जाती है। कुछ लोग उसको सही ठहराने में लगे रहते हैं और कुछ लोग उसको गलत। ये कहा जाता है कि लड़की इस वक्त बाहर क्यों गई, लड़की अकेले क्यों थी, लड़की ने तंग कपड़े क्यों पहने थे। साहब बाईस दिन के बच्चे के साथ भी क्या यही परेशानी थी? हम आज बात कर रहे हैं आसिफा की। आसिफा की उम्र सिर्फ आठ साल थी। आसिफा को सात दिनों तक एक मंदिर के अंदर बंधक बनाकर छह लोगों ने बारी बारी से दुष्कर्म किया। एक उसमें इंसान ऐसा भी था जिसने अपने चचेरे भाई को मेरठ फोन करके ये कहा कि इस तरह से हमारे पास एक बच्ची है और हम इस तरह से मजे लूट रहे हैं, तुम भी क्यों नहीं आते। और वो शख्स भी उनके पास गया और उसने भी इस बच्ची के साथ वही कार्य किया जो ये लोग करते आ रहे थे। इनमें एक नाबालिग भी है, जैसे निर्भया केस में था नाबालिग। इतने निर्भया का जो केस है दो हज़ार बारह का केस है, उसके बाद से हर तरफ से एक ही आवाज उठ रही थी कि नाबालिग को जो है इस तरह के केसेस के अंदर किसी भी तरह का फायदा नहीं पहुंचाया जाए, लेकिन आज तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। जैसे निर्भया के केस में वो लड़का बाहर निकल गया, खुली आबो हवा में सांस ले रहा है, शायद ये लड़का भी इसी तरह से बाहर निकल जाएगा आपकी और मेरी नाक के नीचे, और आप और हम इसी तरह से कैंडल पकड़कर सड़कों पर घूमते हुए मिलेंगे। छह महीने, दो महीने या फिर कल ही आप देखेंगे एक और ऐसा केस आएगा, आसिफा का केस को हम भूल जाएंगे और अगले केस पे हम आगे बढ़ जाएंगे। इसका दुख जो है वो शिफ्ट होके कहीं और चला जाएगा, इसका कैंडल मार्च शिफ्ट होके कहीं और चला जाएगा। आइए लौटते हैं दो हज़ार सत्रह की वो तमाम ग्यारह खबरें जो शायद आप भुला चुके हैं और मैं जो है आपको वो याद दिलाता हूं दिन के और तारीख के साथ। सोलह जून दो हज़ार सत्रह, चौदह साल की एक लड़की जिसको ट्रेन में छह माइनर्स ने यानी छह नाबालिगों ने जो है गैंग रेप किया, बारी बारी गैंग रेप किया, जिसमें एक जो है उसका खुद का दोस्त था। रेप करने के बाद उसने उसको खूब मारा पीटा और चलती ट्रेन से बाहर फेंक दिया। अगली घटना गुड़गांव से आती है। उन्नीस साल की मां जिसका आठ महीने का बच्चा था साथ में, ऑटो में, शेयर ऑटो में उसके साथ गैंग रेप किया गया। ऑटो ड्राइवर के साथ दो और लोग मौजूद थे उसी ऑटो में, जिन्होंने बारी बारी इस महिला के साथ गैंग रेप किया। जब बच्चा ज्यादा रोने लगा, चीखने लगा, उस बच्चे को इन दरिंदों ने ऑटो से बाहर फेंक दिया। क्या ये माफी के पात्र हैं? क्या इनको अगले ही दिन नहीं फांसी पे लटका देना चाहिए था? ये घटना है बुलंदनगर, जो कि यमुना एक्सप्रेसवे में पड़ता है। ऐसी ही एक और घटना दो हज़ार सोलह में हुई थी वहां पर। इस बार क्या हुआ, पैंतीस साल की मां और चौदह साल की बेटी जो है जा रहे थे गाड़ी में, टायर पंक्चर कराया गया। जैसे ही उन्होंने गाड़ी रोकी और ड्राइवर ने जो है, उनके ड्राइवर ने जो है, ड्राइवर उतरा मदद मांगने के लिए, छह लोगों ने अटैक किया और उन दोनों के साथ गैंग रेप किया। ये घटना है यमुना एक्सप्रेस वे। ये एक और घटना है जो कि बिहार के खगड़िया डिस्ट्रिक्ट से आती है। एक लड़का जो उस लड़की का, उस युवती का कॉलेज का दोस्त था, वो उसके घर में घुसता है, उसका रेप करता है और केरोसिन यानी मिट्टी का तेल डाल के उस लड़की पे आग लगा देता है और जिंदा जला के मार डालता है। ये भी एक घटना है। सात साल की बच्ची अपनी माँ के साथ सो रही थी, सोती हुई बच्ची को उठा लिया गया। जब माँ उठी, जब देखा बच्ची साथ में नहीं है, वो भागी, शोर मचाया, चिल्लाया। जब लोगों ने, गांव वालों ने ढूंढने की कोशिश करी, तब खेत में लड़की मृत अवस्था में खून से लथपथ पाई गई। उसका रेप हो चुका था। छब्बीस साल की सिक्किम से आई हुई लड़की जिसको दिल्ली गुड़गांव सड़क पर कार में ही चार घंटे तक बारी बारी से रेप किया गया। चार घंटे बाद उसको जो है सड़क पर फेंक दिया गया। उसको धमकाया गया, अगर तुम कहीं पर भी अपनी जुबान खोलोगी हम तुम्हारे घर आके तुम्हारी हत्या कर देंगे। बाप और बेटी का रिश्ता सबसे ज़्यादा पाक साफ माना जाता है, लेकिन यहाँ पे एक ऐसा बाप है जिसने उस रिश्ते को भी कलंकित कर दिया। ये बाप अपनी बेटी के साथ, खुद की बेटी के साथ बार बार बलात्कार करता रहा। वो जब प्रेग्नेंट हो गई उसके बाद ही लोगों को पता पड़ा। जब एनजीओज ने, बाकी तमाम लोगों ने ये गुहार लगाई कि इसका अबॉर्शन करने के लिए तो कम से कम आप इजाज़त दे दें, यही कानून जो है हमारा इसके आड़े आ गया और उस बच्ची को, उस बच्चे को जन्म देना पड़ा जो शायद नाजायज़ था। हालांकि बाद में वो बच्चा जो है अस्पताल में ही अपना दम तो, तोड़ देता है और ये जो पीड़िता है, ये जो लड़की है, ये आज भी उस जुल्म को सोचकर सहम जाती है। एक लड़की के बॉयफ्रेंड और उसके साथी ने, दोनों ने मिलकर इसके साथ रेप किया। उसके चेहरे को नष्ट करने के लिए एक बड़ा सा पत्थर उसके मुंह में डाल दिया, उसके शरीर को एक खेतों में फेंक दिया, जो कि कुछ दिनों के बाद बरामद करी गई एक ऐसी हालत में जो शायद कोई भी देख नहीं सकता था। कुत्तों ने उसके पूरे शरीर को जो है काट खाया था। क्या अब भी आप कैंडल मार्च करेंगे? दो हज़ार सत्रह की एक और घटना, इक्कीस महीने की एक बच्ची जिसके साथ एक पैंतालीस साल के युवक ने बलात्कार किया। इक्कीस महीने की बच्ची, सोच के देखिए। ये आदमी इसके पिता का दोस्त था जो कि पड़ोस में रहता था। इस पिता को जो है थोड़ा सा भरोसा था, बच्चे को उसके साथ खेलने दिया जाता था। एक दिन जब इसने उस बच्ची को अकेला पाया, ये उसको उठा के ले गया। चार घंटों तक उसके साथ दुष्कर्म करता रहा। जब उसका पिता, उस बच्ची का पिता वहां पहुंचा, वो चौंक गया, उससे उसको समझ नहीं आया कि क्या करूं। वो उस बच्ची को अस्पताल जब लेके गया तो डॉक्टर्स ने ये कहा कि शायद इसको बचाना अब पॉसिबल नहीं है। पाँच साल की बच्ची जिसके साथ रेप किया गया, जिस शख्स ने इसको इसका रेप किया था, उसकी उम्र थी चौबीस साल। पहले इस बच्ची को उठाने से पहले उसने अपने पड़ोस में सोती हुई लड़की को उठाने की कोशिश करी। जब वो असफल रहा, वहां से वो भागा और वो ढूंढता रहा कि कहीं और मुझे कोई और मिल जाए। जब ये पाँच साल की बच्ची उसको मिली, इसने उसके साथ दुष्कर्म किया।
ये बच्ची ना बोल सकती थी ना सुन सकती थी। क्या ऐसे लोगों के लिए हम कैंडल मार्च करेंगे? अब तक करेंगे, अभी भी करेंगे? रेप जो है एक बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस बनती चली गई है हिंदुस्तान में। मैं एक रिकॉर्ड आपको बताता हूं जो कि दो हज़ार तेरह तक चौबीस हज़ार नौ सौ तेईस रेप केसेस जो हैं हिंदुस्तानी जुडिशरी में दर्ज हो चुके थे। और ये जो रिकॉर्ड है ये नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के हिसाब से है, यानी कि एन सी आर बी के हिसाब से। और इसमें से जो है चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर ऐसे केसेस थे जो कि उस पीड़िता के जानकार थे, यानी उसके रिश्तेदार थे, दोस्त थे, अड़ोसी पड़ोसी थे, यानी जो रेपिस्ट है, जो विक्टिम है, उसको ये लोग जानते थे। यानी अट्ठानवे अट्ठानवे परसेंट जो रेप केसेस थे वो तमाम जो हैं किसी न किसी जानकार के हवाले से किए गए थे, ना कि बाहर वाले के हवाले से। निर्भया रेप कांड के बाद जो है एक एंटी रेप बिल जो है पारित किया गया। उन उसके अनुसार जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो सज़ा है वो है मृत्युदंड, यानी फांसी की सजा है, या फिर आजीवन कारावास, वो जिंदगी भर अंदर रह सकता है। लेकिन ये कितने लोगों को ये दंड मिलता है, कितने लोगों को जो है फांसी की सजा सुनाने जाने के बाद भी उसको सजा नहीं दी जाती है। हाल ही में चेन्नई की एक घटना है, सात साल की एक बच्ची थी जिसका नाम था हरिणी। उसके पड़ोसी ने उसके साथ दुष्कर्म किया जिसकी उम्र थी शायद चौबीस साल। इस रेप के बाद उसको पकड़ लिया गया, उसको जेल भेज दिया गया था, लेकिन उसके खुद के बाप ने उसको बेल में बाहर निकाला। बाहर आके लड़के ने क्या किया, बाहर आके लड़के ने कुछ दिनों में ही उसकी खुद की मां की हत्या कर दी। अब दशवंत जो है जेल की हवा खा रहा है, उसको सजा सुना दी जा चुकी है, उसको जो है मौत की सजा दी गई है। लेकिन हमारा जो मजाकिया कानून है उसने हाई कोर्ट में अर्जी दी है कि जो मेरी मौत की सजा है, यानी जो फांसी की सजा है, उसको कम करा जाए। एक रेपिस्ट, एक मर्डरर, एक सात साल का रेपिस्ट और एक खुद की मां का मर्डरर जो है उसको इतनी हम ताकत दे देते हैं कि आप जो है आगे और अपील कर सकते हैं कि अपनी सजा कम करा सकें। इकतीस हजार ऐसे लोग हैं जो कि रेप केस में अंदर हैं। सोच के देखिए, इकतीस हजार ऐसे शैतान अंदर हमने भर रखे हैं, उनको हम रोटी खिला रहे हैं, उनको हम शय देते हैं, अपनी जेलों में भर बंद रखते हैं, लेकिन उनको हम सजा नहीं देते हैं। अब देखते हैं बाकी ऐसे और देश हैं जिनमें जो इस तरह की जो हरकतें हैं उसमें किस तरह की सजा है। अब देखिए, सबसे पहले सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया में जो है अगर किसी ने रेप कर दिया उसका सीधा गला जो है धड़ से अलग कर दिया जाता है और उसको जो है लटका दिया जाता है एक पब्लिक प्लेस में, एक चौराहे में, ठीक है। इसके बाद है चाइना। चाइना में जो है, जो आपकी गर्दन और जो आपका बैकबोन है, जो गर्दन जहां पे जुड़ती है वहां पे उसको पीछे से गोली मार दी जाती है। ये चाइना में सजा है। इसके बाद आते हैं नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया में जो है सिर के पीछे उसको बिठा के गोली मार दी जाती है। इसके बाद आते हैं हम अफगानिस्तान पे। अफगानिस्तान में क्या होता है, इसको भी जो है उसको गोली मारी जाती है, पहले पब्लिक के सामने सबको बुलाया जाता है और उस लाश को जो है एक क्रेन में चौराहे पे लटका दिया जाता है ताकि वो सब लोग देखें जिन्होंने ऐसी हरकत, और वो जो भय है वो लोगों के जहन में आ जाए कि ऐसी अगर हरकत करेंगे तो शायद हमारी भी यही हालत होगी। इसके बाद आते हैं ईरान। ईरान में भी जो है मौत की सज़ा है। उसके बाद यू एस ए यानी अमेरिका, जिसको हम बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, वहाँ पे तीस साल तक की सज़ा है सिर्फ रेप के लिए। अगर रेप के साथ उसमें मर्डर होता है, ये सब होता है, उसमें और जो है सज़ा ऐड होती जाती है, लेकिन सिर्फ रेप के लिए तीस साल तक की सज़ा है, बहुत लंबी सज़ा है ये। इसके बाद है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जिसको दुबई भी कहा जाता है। यहाँ पर भी चौराहे पे गोली मारी जाती है, उसको लटका दिया जाता है और ये होता है घटना के रिपोर्ट होने के सातवें दिन, सात दिन के अंदर जो है रेपिस्ट को उसकी सजा दे दी जाती है। पड़ोसी देश पाकिस्तान, पाकिस्तान में भी ऐसा ही है, शरिया कानून वहाँ पे भी है, रेप के केसेस में वहाँ पे भी सख्त सज़ा है जिसमें फांसी की सज़ा है और गोली मार देने की सज़ा है। ये हमारे वो मुल्क हैं जो रेप को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, बहुत ज़्यादा बहुत फुर्ती से जो है इनके ऊपर जो है एक्शन लेते हैं। हमारे यहाँ ऐसे भी मिनिस्टर्स हैं जिनका एक जिनमें से एक है हमारे मुलायम सिंह यादव जी। मुलायम सिंह यादव जी तो ये तक कह चुके हैं कि लड़के हैं, लड़कों से तो गलतियां होती रहती हैं। साहब लड़के हैं, लड़कों का मतलब ये नहीं कि राह चलती किसी भी लड़की के साथ कुछ भी कर दें और हम जो है कैंडल मार्च निकाल के लेके जाएंगे। जेटली साहब जेटली साहब ने ये कहा था कि निर्भया की जो पब्लिसिटी है निर्भया केस की इतनी हुई कि अब जो है हमारा जो टूरिज्म है, जो हिंदुस्तान में टूरिस्ट आता है, उसमें कमी आ चुकी है। आपको टूरिस्ट इंपॉर्टेंट है या फिर वो लोग इंपॉर्टेंट हैं जो कि इस तरह से रेप करते हैं, या फिर वो जो कि विक्टिम्स हैं। ASIFA जो है एक नाम नहीं है, ASIFA की तरह और कई हजारों बच्चे हैं, कई हजारों महिलाएं हैं जो इससे भी भयानक पीड़ा से गुजर चुके हैं। जिस नाबालिग को रेप करना आता है वो नाबालिग नहीं है, इसको वो सजा मिलनी ही चाहिए जो बाकियों को मिलती है। मैं अपने चैनल के माध्यम से पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहता हूं कि अब जो है हिंदुस्तान नहीं चुप रहेगा, अब जो है हिंदुस्तान कैंडल मार्च नहीं करेगा, अब जो है हिंदुस्तान उनकी गिरेबान पकड़ेगा, उनको सड़कों पर खींचकर मारेगा। अगर वो नहीं मारते, जिस भी दिन मेरे सामने कोई ऐसा रेपिस्ट आएगा मैं वो काम करूंगा। अगर मुझे इस स्टेटमेंट के लिए जेल भेजना हो आप भेज सकते हैं, अगर मुझे इस स्टेटमेंट के लिए अगर किसी भी तरह की सजा देना चाहते हैं आप दे सकते हैं, लेकिन ये मेरा स्टेटमेंट है, इसके लिए मैं कहीं पर भी माफी नहीं मांगूंगा। हाँ, मैं कानून हाथ में उठाऊंगा। मेरे घर में भी बहू बेटियां हैं, मेरे घर में भी एक लड़की है, मेरे घर में भी एक बेटी है, और मैं फक्र से कहता हूं अगर मैंने किसी भी ऐसे रेपिस्ट को मारा और उसके लिए मुझे पूरे जीवन भी अगर मुझे कारावास में काटना पड़ा तो मुझे वो मंजूर है, लेकिन मैं ऐसे एक शैतान को सड़क पर नहीं छोड़ना चाहूंगा जो शायद दोबारा से किसी और बच्ची के साथ, किसी और बहू के साथ, किसी और बेटी के साथ दुष्कर्म करेगा। बने रहे हमारे साथ the rooster news, जो आपको वो तमाम खबरें दिखाता है जो सीधे आपकी जड़ों से जुड़ा हुआ होता है। नमस्कार।